नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैंने कितने महीने पहले आपको बता दिया था और बार-बार दोहराता आ रहा हूं कि कुदरत का टीका जो है उससे बड़ा और बढ़िया कोई टीका नहीं है। सारे टीके फेल हैं और केवल कुदरत का टीका पास है। जिसको एक बार इन्फेक्शन हो गया था उसको अब डेल्टा वेरिएंट भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ पा रहा है। ये कम से कम वो उसकी जान तो नहीं जा रही है, ये सारा, और उसका हॉस्पिटलाइजेशन भी कम हो रहा है। ये सारी बातें मैं लगातार आपको कहता रहा हूँ और इसी के आधार पे मैं लगातार आपसे कह रहा हूँ कि भारत में तीसरी लहर आने के आसार नहीं हैं, क्योंकि डेल्टा वेरिएंट बहुत तेज़ी से फैला और सबको एक एक बार छू गया है। बहुत कम लोग ऐसे बचे हैं जो डेल्टा वेरिएंट के, अ, शिकार ना हुए हों या डेल्टा वेरिएंट के संपर्क में ना आए हों। शिकार होना तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। हाल में मुंबई में भी सीरो सर्वे हुआ है और वहाँ पे भी हर्ड इम्यूनिटी बहुत एक्सेलेंट आई है। तो इस पूरे वातावरण के बीच में एक चीज़ पक्की हो गई है कि हमारा देश कुदरत का टीका, ऊपर वाले का टीका, भगवान का टीका लग के सेफ हो चुका है। इसलिए जो मैं आपको कहता था कि नवंबर तक, जो मैंने कहा था परसों नरसों कि नवंबर तक चली जाएगी ये सब लहर वहर, और कोरोना से भारत, भारत से कोरोना चला जाए, जाने का मतलब ऐसा नहीं है कि कोरोना का नामो निशान मिल जाएगा, मिट जाएगा धरती से, लेकिन जैसा डब्ल्यू एच ओ ने कहा है, भारत में जो कहीं कहीं छितरा हुआ किसी किसी जगहों पे, जिसको एंडेमिक कहते हैं, वो होता रहेगा। जैसे डेंगू आता है, चिकनगुनिया आता है, ठीक हो जाता है, उसकी लहर चलती है, लेकिन अब लोगों के अंदर इम्यूनिटी है और सब लोग इससे इम्यून हो चुके हैं कुदरत के टीके से। बड़ा सवाल इस बात का है कि आज नया क्या है। नया ये है कि एक विश्वविख्यात पत्रिका ने भी इस बात की पुष्टि कर दी है कि कुदरत का शुक्र है कि वैज्ञानिक समुदाय ने पहली बार इस तरफ कदम बढ़ाया, वरना पता नहीं क्यों इसके बारे में बात नहीं होती थी। खैर, वैज्ञानिक समुदाय ने ये पुष्टि कर दी है और एक रिसर्च आया एक पत्रिका पे जो प्री पब्लिश्ड है, और उसमें ये कहा जा रहा है कि जो टीका है उससे ज़्यादा नेचुरल इम्यूनिटी ज़्यादा पावरफुल है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर बातचीत आगे बढ़ाते हैं। वीडियो आगे बढ़ाऊं उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक खबर है कोरोना वायरस से जुड़ी हुई। भारत सरकार अब कोरोना का टीका जो है उसका दान वान का जो कार्यक्रम था उनका, वो दोबारा शुरू करने जा रही है और टीके, टीके का एक्सपोर्ट भी खोलने जा रही है। और उसकी वजह यह है कि वो अमेरिका जा रहे हैं मोदी जी जो बाइडेन साहब से मिलने के लिए, तो वहाँ इम्प्रेशन ख़राब नहीं होना चाहिए, वैक्सीन नेशनलिज्म नहीं दिखना चाहिए, इसलिए वो इसको खोल रहे हैं। लेकिन उससे जुड़ी हुई एक और ख़बर है जिस पे डिटेल्ड वीडियो में संभवतः कल लेके आऊँगा, और वो ये है कि हमारी कोविशील्ड में कुछ गड़बड़ है।
गड़बड़ यह है कि जो वैक्सीन पूरी दुनिया में वही एस्ट्राजेनेका वैक्सीन दूसरे मैन्युफैक्चरर बना रहे हैं, उसको यूरोपियन यूनियन मान्यता दे रहा है और कह रहा है कि इसको आप लगाओगे तो आप हमारे यहाँ आ सकते हो। लेकिन भारत से जाने वाले लोग जो हैं वो अगर वैक्सीनेटेड भी हैं तो उनको वहाँ पे क्वारंटाइन किया जाएगा, उनको भारत से आने वालों को सुरक्षित नहीं माना जा रहा है। अब क्या गड़बड़ है इस वैक्सीन में ये लोग जानें। खैर, इन दोनों खबरों के बाद आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं आपको अपील कर दूं कि अगर आप चाहें हमारे चैनल को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं, आपको लगता है कि ऐसे चैनल्स को सपोर्ट करना चाहिए, तो आप हमें कुछ थोड़ा सा भुगतान कर सकते हैं, सपोर्ट राशि, समर्थन राशि, और जो हमारा नीचे डिस्क्रिप्शन है उसमें यूपीआई आईडी है। बाद में जब वीडियो ख़त्म होगा तब भी आपको एक बार कोड मिलेगा, उसको स्कैन करके आप किसी भी पेटीएम वगैरह से भी भुगतान कर सकते हैं। तो खबर ये है कि एक नया रिसर्च आ गया है अमेरिका में, और उस रिसर्च ने बाकायदा ये कहा है, ये ब्लूमबर्ग ने छापा है, और उसका कहना ये है कि इस रिसर्च में कि इससे जो भी इम्यूनिटी आएगी, हर्ड इम्यूनिटी जो आएगी वो असली वाली आएगी, तो बीमारी होने से आ रही है। medRxiv करके एक मैगज़ीन है, उसमें ये रिसर्च प्रकाशित हुई है, और बल्कि प्रकाशित भी नहीं हुई है, ये उन्होंने पोस्ट किया है डाटा, और उसमें ये कहा है, एक, एक कंसेप्ट होता है वहाँ पे प्री पब्लिश का, तो उसमें क्या होता है कि कोई भी रिसर्च पेश करने से पहले या छापने से या पब्लिश करने से पहले उसको प्रकाशित करती हैं एजेंसियां और विद्वानों के विचार उस पर आमंत्रित करते हैं। और ये जो रिसर्च हुआ है, ये रिसर्च इसलिए भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये रिसर्च वो पचास आदमी का सैंपल, चार आदमी को बंद करके और उसके ऊपर जांच करके नहीं हुआ, ये एक्चुअल ग्राउंड रिपोर्ट है, सोसाइटी के अंदर लोगों का परीक्षण किया गया है, वहाँ से ये रिपोर्ट उठाई गई है। ये रिपोर्ट कह रही है कि डेल्टा वेरिएंट से जो सबसे एफिशिएंट टीका अभी तक अंतर्राष्ट्रीय मान्यताओं के अनुसार टीका समाज जो है वो सबसे सुरक्षित जिस टीके को मानता है वो फाइज़र का टीका है। और ये रिपोर्ट जो है ये नेचुरल इम्यूनिटी का फाइज़र के टीके के साथ में कंपैरिजन करती है, उसकी उसके साथ में तुलना करती है। और उसका कहना यह है कि फाइज़र के टीके से भी ज़्यादा नेचुरल इम्यूनिटी लोगों की रक्षा करती है। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो लोग फाइज़र का टीका लगवा चुके हैं धरती पे रहने वाले, मतलब भारत में तो फाइज़र का टीका लगता नहीं है, अमेरिका, इजराइल वगैरह में लगता है, तो वहाँ जो टीका लगवा चुके हैं उनसे कहीं ज़्यादा COVID 19 का मुकाबला करने, छः गुना ज़्यादा मुकाबला करने में सक्षम क्या है कुदरत का टीका, उससे ज़्यादा। इसके अलावा वो कह रहा है कि सात गुना ज़्यादा सिम्टम्स भी उन लोगों में दिखाई दे रहे हैं जिन लोगों ने वो टीका लगवाया, दुनिया का सबसे एफिशिएंट टीका, और जिनको कुदरत का टीका लगाया उनके अंदर कम सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं। कि हॉस्पिटलाइजेशन जो है वो भी कुदरत का टीका वाले का कम हो रहा है, नेचुरल टीके वाले का कम हो रहा है, वैक्सीन वाले का ज़्यादा हो रहा है। ये लगातार चला आ रहा है बहस। अब इस बीच में बड़ा सवाल ये आता है कि जब ये फिर से रिसर्च आ गया है तो कुछ लोग जो बड़ी दुनिया में बड़े समझदार लोग हैं, जो टीका विज्ञानी बन चुके हैं, जो टीके से भी ऊपर जा चुके हैं, जो ज़िंदगी में टीके के अलावा किसी चीज़ में समाधान नहीं खोजते हैं, और कोई आश्चर्य की बात नहीं है, आश्चर्य की बात नहीं है कि किसी दिन घर में वो कुछ बढ़िया सब्ज़ी बना रहे हों और उनको लगे कि थोड़ा टीका डाल दो तो उसमें जायका अच्छा आ जाएगा। उस तरह के लोगों में से एक हैं doctor Fauci, doctor Anthony Fauci, जो चिकित्सा सलाहकार हैं व्हाइट हाउस के। वो हर चीज़ में टीका जोड़ देते हैं। वो ये मानने को तैयार तो हैं कि कुदरती इम्यूनिटी बहुत एक्सेलेंट होती है, ये बात तो वो मान चुके हैं, इसके आगे मानने को तैयार नहीं है। और उनका कहना ये है कि अभी तक हमको ये पता नहीं चला है कि वो कितने समय तक चलती है। मसलन उनका, उनको ये अंदाज़ा है कि एक बार पता चल जाए कि टीके से ज़्यादा समय तक वो इम्यूनिटी चलती है कि नहीं चलती है। लेकिन बीच में वो एक चीज़ और जोड़ रहे हैं कि अगर एक टीका और लगवा लो आप, किसके साथ में, नेचुरल इम्यूनिटी के साथ में, तो चमत्कार हो जाएगा। इसलिए जो है वो टीके के बगैर तो आप सोच भी नहीं सकते, ऐसा उनका कहना है। और एक चीज़ बताऊं मैं आपको, ये जो पूरा शोध हुआ है जिसकी मैंने आज बात की है आपसे, ये पूरा शोध जो है ना, ये दोनों टीके लगवाने के बाद है, फाइजर के दोनों टीके वर्सेस कुदरत की इम्यूनिटी, ये उसके बीच का रिसर्च था। और ये पूरा वातावरण चल रहा है। इस बीच में एक प्रोफेसर साहब हैं कैलिफोर्निया के, उन्होंने तगड़ा वाला केस कर दिया है सरकार के ऊपर। उन्होंने ये कहा है कि मेरे साथ टीके के नाम पर भेदभाव किया जा रहा है और ये मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। वो साइकोलॉजिकल और साइकोलॉजी और ह्यूमन बिहेवियर के प्रोफेसर हैं और उन्होंने ये कहा है कि भाई हमारे ऊपर, हमारे साथ भेदभाव किया जा रहा है, हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है और हमको इक्वल ट्रीटमेंट नहीं दिया जा रहा है। क्यों नहीं दिया जा रहा है? टीके के आधार पर नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने कोर्ट में ये कहा है कि मेरे ऊपर, मेरे को कोरोना हो चुका है और मेरे अंदर कुदरती टीका लग चुका है, मेरे अंदर नेचुरल इम्यूनिटी आ चुकी है। ये प्रोफेसर हैं और उन्होंने ये कहा कि जब मेरे पास कुदरत की इम्यूनिटी आ चुकी है तो मेरे को इस बात के लिए परेशान क्यों किया जा रहा है कि मैं टीका लगवाऊं। उन्होंने ये कहा कि मैं ये रिट इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे प्रोफेसर्स जो हैं मेरे साथ के और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने भी इस बात पर एतराज़ जताया कि भाई हमको एक बार हो चुका है कोरोना, हमारे अंदर नेचुरल इम्यूनिटी आ गई है, तो हमारे साथ भेदभाव क्यों किया जा रहा है इस आधार पर कि हमने टीका नहीं लगाया है।
अब ये सारी की सारी बातचीत जब वो आपके सामने रखते हैं, इस बारे में बोलते हैं, तो उसमें से एक चीज़ और भी निकल के आ रही है और वो चीज़ और सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली है कि ये जो प्रोफेसर साहब हैं ये मेडिकल एथिक्स कमेटी के चेयरमैन हैं और इनका कहना यह है कि मेडिकल एथिक्स जो हैं उनका पालन नहीं किया जा रहा है ज़बरदस्ती टीकाकरण में। आपने एक चीज़ महसूस की होगी कि पूरी दुनिया में जो वैक्सीन के खिलाफ लोग इकट्ठे हो रहे हैं उसमें बड़ी संख्या में पढ़े लिखे लोग हैं, बल्कि मेजोरिटी में पढ़े लिखे लोग हैं। और ये प्रोफेसर साहब मेडिकल एथिक्स कमेटी वाले, तो अब ये चूँकि उसका पूरा ज्ञान जानते हैं, इनको पता है कि मेडिकल एथिक्स क्या होते हैं, इसलिए ये कोर्ट में चले गए, उन्होंने मुकदमा दायर कर दिया है। ये खबर भी वहाँ पर प्रकाशित हुई है अमेरिका में, क्लिप आप देख लीजिएगा। कुल मिला के जो सीन बन रहा है वो ये बन रहा है कि दो तरह के लोग हैं। अभी इजराइल में भी एक स्टडी आई थी हाल में और उसमें भी ये बताया गया था कि भाई नेचुरल इम्यूनिटी तो आ रही है, लेकिन साथ में एक टीका तो लगवा लो, तो उसके बाद आप बहुत सुपर स्ट्रांग हो जाओगे। ये उस स्टडी का नतीजा था। बहरहाल जो तस्वीर बन रही है हम सबके सामने वो ये बन रही है कि अलग-अलग अध्ययन में और लोगों के अनुभव के आधार पर और जो निजी तौर पे डॉक्टर हमको बताते हैं उनके आधार पर तो ये है कि भाई जिनको एक बार कुदरत का टीका लग गया है वो अब सेफ़ हैं, लेकिन फिर भी वो अपने आप को सेफ़ नहीं मान सकते। और वो अपने आप को सेफ़ इसलिए नहीं मान सकते क्योंकि एक सिस्टमेटिक वैज्ञानिक अध्ययन के आधार पर डब्ल्यू एच ओ या फिर एफ डी ए अमेरिका का या हमारे भारत सरकार का जो आई सी एम आर कोई नतीजा एक बार निकाल दे ठोस कि भैया, और ये निकाल देना चाहिए था। बड़े अचरज की बात है, इतने समय से दुनिया भर की चीज़ों पर रिसर्च हो रहा है, इतनी डार्क चॉकलेट पर रिसर्च हो जाता है, वो कौन-कौन से तेल पर रिसर्च हो रहा है, लेकिन चटनियों पर रिसर्च हो रहा है, तो कम से कम ये तो पता लगा ही लेना चाहिए था कि जो कुदरती बहुत मुश्किल काम नहीं है। चार अस्पताल का डेटा निकलवा लीजिए अलग-अलग और देख लीजिए कि उसमें जो लोग भर्ती हुए थे उसमें कितने लोग थे जिनको दोनों टीके लग चुके थे, कितने लोग थे जिनको एक टीका लग चुका था, कितने लोग पहले अस्पताल में भर्ती हो चुके हैं या इनको पहले कोरोना हो चुका है, सिम्टोमेटिक है एसिम्टोमेटिक हो चुका है, उनका दूसरी बार का जो कोरोना हुआ है उसकी इंटेंसिटी क्या है, मिला लीजिए, तस्वीर सामने आ जाएगी। पता नहीं क्यों नहीं ये चीज़ें करना चाहते हैं। बहरहाल जो भी है, एक जानकारी थी वो मैंने आपको बता दी है। रिसर्च आई है, रिसर्च में कहा गया है कि कुदरत की इम्यूनिटी ज़्यादा स्ट्रांग है। रिसर्च में ये भी कहा गया है कि दो-दो टीके लगाने के बाद दुनिया की बेस्ट वैक्सीन के जो इम्यूनिटी आती है उसे छः गुना इम्यूनिटी कुदरत के टीके से आ रही है। इस रिसर्च को कोई नहीं काट पा रहा है, महान टीका समर्थक एंथोनी फोची भी नहीं काट पा रहे हैं। वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि पता नहीं अब ये नेचुरल इम्यूनिटी कितने समय तक टिकती है। अब कितने समय तक टिकती है तो ये आप पता लगवाओ। बहुत सारे वैज्ञानिक हैं दुनिया भर के, तो सलाहकार हैं, तो क्यों नहीं फाउची साहब उसको पता लगाना चाहते हैं। और तीसरी चीज़ ये है कि अब इसको लेके लोग टेंशन में आ गए हैं और अमेरिका में अब मुकदमे होने शुरू हो गए कि भैया ये आप हमको इस तरह से परेशान नहीं करो। जो भी है ये सारी की सारी खबर है आपके सामने पेश नज़र है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर ही लें अगर नहीं किया है तो। वाकई कितना ख़राब लगता है कि एक सवा लाख लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है, जो कि पाँच छः लाख लोग देखने वाले हैं। आपको मालूम है एक महीने के कितने व्यूज़ हैं? टू मिलियन व्यूज़ हैं गिरिजेश वशिष्ठ चैनल पे, फोर मिलियन व्यूज़ हैं दूसरे वाले चैनल पे, अट्ठाईस दिन में, चार हफ्ते में। लेकिन सब्सक्राइबर बहुत कम है। जो लोग श्रद्धा और भक्ति से नियमित चैनल देखते हैं, कमेंट करते हैं, वो सारे के सारे लोग भी सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। ये समझने वाली बात है कि कहाँ दिक्कत है। अगर आप लोग का कोई अनुभव हो तो ज़रूर मुझसे साझा करें कि किस वजह से सब्सक्रिप्शन नहीं आ रहा होगा। मैं उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, हाईली एजुकेटेड लोग हैं, इस चैनल को देखते हैं और समय-समय पर अपनी राय देते रहते हैं। नमस्कार, जय हिंद।